Hello friends, welcome back to my channel Shri kitchen. आज मैं आपके लिए बहुत ही यूनिक और बहुत ही क्रिस्पी रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि हरे मटर से बनती है। ये जो बाज़ार में हरे मटर मिलते हैं, उसी से बहुत ही टेस्टी और यूनिक रेसिपी है, जिसका नाम है हरे मटर की बरी। इसको बनाना बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी भी लगता है। अगर आप इसकी सब्ज़ी खाते खाते ऊब गए हैं तो आप ये ज़रूर बनाइएगा। हरे मटर की बरी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, चलिए देर ना करते हैं, वीडियो को अपने शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए हरे मटर की बरी बनाने के लिए हम इसकी सामग्री जान लेते हैं। हरे मटर की बरी बनाने के लिए यहाँ मैंने दो कप लिया है हरे मटर, इसको मैंने छील के वॉश कर लिया है। और यहाँ मैंने लिया है दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसे मैंने फाइनली चॉप्ड कर लिया है। यहाँ मैंने लहसुन की कलियाँ चार से पाँच ली है और यहाँ मैंने अदरक आधी इंच ली है, जिसको मैंने कूट लिया है। और यहाँ फ्रेश हरी धनिया पत्ती ली है। और यहाँ हमने डालना है एक टेबल स्पून के लगभग बेसन और उसी टेबल स्पून के लगभग एक टेबल स्पून हमें चावल का आटा डालना है। चावल के आटे से बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही कुरकुरी हमारी जो बरियाँ हैं वो बन के तैयार होती हैं। अब ये सब जानने के बाद हमने अब मसाला पे आना है। मसाला में हमने लिया है एक टेबल स्पून हमें डालना है आमचूर पाउडर, एक छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स डालना है। आप लाल मिर्च का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच हमें जीरा, जो जो साबुत जीरा है वो मैंने लिया है। इसे मैंने कोई पीसा वैसा नहीं है, साबुत है। और यहाँ हमने डालना है एक टेबल स्पून के लगभग भुना जीरा पाउडर, एक टेबल स्पून के लगभग धनिया पाउडर, दो छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और यहाँ मैंने कसूरी मेथी लिया है, क्रश करके हमें डालना है। और यहाँ मैंने नमक लिया है, जिसको हमें स्वाद अनुसार डालना है। तो फ्रेंड्स, हरे मटर की बरी बनाने के लिए हमें बस इतनी ही सामग्रियाँ चाहिए, जिससे हमारी हरे मटर की जो बरी तैयार होंगी, बरियाँ बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी लगेंगी। बस आप खाएँगे तो खाते ही रह जाएँगे, इतनी टेस्टी लगती है। तो चलिए अब हम से इसको बनाने आपको दिखाते हैं इसकी विधि कैसे बनती है। तो फ्रेंड्स, हरे मटर की बरी तैयार करने के लिए ये जो मैंने मटर लिया है, इसे हमने ग्राइंडर में दरदरा पीसना है। ज़्यादा मत पीसिएगा, दरदरा ही पीसना है, तभी ये अच्छे लगेंगे। तो चलिए इसे दरदरा हम पीस लेते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने दरदरा पीस लिया है। ने हरे मटर को सारे दरदरा पीस लिया है। और यहाँ देखिए मैंने जो लहसुन और अदरक था उसे भी पीस लिया है साथ में। और यहाँ हमने ऊपर प्याज को डाल दिया है, जो मैंने फाइनली चॉप प्याज किया था। और यहाँ मैंने अदरक और जो मेरा लहसुन था उसे भी मैंने डाल दिया ऊपर। अब यहाँ हम एक छोटे स्पून चिली फ्लेक्स डाल दिया मैंने। और यहाँ हमने गरम मसाला पाउडर डाल दिया। और यहाँ हमने धनिया पाउडर भी डाल दिया है। और यहाँ हमने साबुत जीरा भी डाल दिया। और यहाँ हमने एक स्पून भुना जीरा पाउडर भी डाल दिया। और यहाँ हमने एक टेबल स्पून फुल बेसन डाल दिया है। अब हम इन सबको मिक्स कर लेते हैं। उससे पहले हम एक टेबल स्पून कम से कम दो टेबल स्पून फुल आप ये डालिएगा। आपको जिस हिसाब से कुरकुरा खाना है, आप उस हिसाब से चावल के आटे को यूज़ कर सकते हैं। मैंने दो टेबल स्पून के लगभग यूज़ किया है, आप एक टेबल स्पून भी यूज़ कर सकते हैं। अब इन सबको बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं और ऊपर से थोड़ी सी धनिया की पत्ती को डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने एक छोटी स्पून बेसन डाल दिया है ऊपर से। आपको अगर कम ज़्यादा लगे तो आप बेसन को एक्स्ट्रा ले सकते हैं, नहीं तो अगर ठीक रहे तो मैंने जितना स्पून बताया आप उतना स्पून भी ले सकते हैं। यहाँ मैंने स्वाद अनुसार नमक भी डाल दिया है और यहाँ मैंने फ्रेंड्स लास्ट में एक टेबल स्पून अमचूर पाउडर भी डाल दिया है। आप नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हरे मटर की बरी बनाने के लिए यहाँ मैंने गैस चढ़ा दिया है, उसमें मैंने ऑयल डाल दिया है, सरसों का ऑयल डाला है। और ये बहुत बढ़िया से जब गर्म हो जाएँगे तब हमने अपने जो हरी मटर की बरियाँ हैं उनको फ्राई करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ हमारे सरसों का ऑयल जो बहुत बढ़िया से गर्म हो गया था और ऐसे अपने बरी को लेकर गोल गोल करके छोटा छोटा आपको डालते जाना है इसी में। आपको ज़्यादा बड़ा नहीं लेना है, बरी छोटी ही होती है, पकौड़े ज़्यादा बड़े होते हैं तो आपको छोटा छोटा ही इसमें डालते जाना है। सर्कल जो आप बनाएँगे छोटा छोटा डालना है। तो फ्रेंड्स, गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। अब देखिए दो से तीन मिनट के लिए हमने अपने बरियों डाल के इसे छोड़ दिया था। फिर दो से तीन मिनट बाद आपको अलटना पलटना है, नहीं तो बरियाँ जो जल सकती हैं। ये देखिए कितना बढ़िया से हमारे नीचे के जो बरियाँ थी वो बढ़िया से फ्राई हो गई हैं, सुनहरा कलर आ गया है। अब इसी तरह से हमने नीचे का भी थोड़ा सा फ्राई कर लेना है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितने बढ़िया से हमारी जो बरियाँ हैं वो दोनों तरफ़ से सुनहरा कलर हो गई हैं, बहुत रेड हो गई हैं, बहुत लाल हो गई, बहुत ही क्रिस्पीनेस है इसमें। तो बस हमें इन्हें अब एक अलग बाउल में निकाल लेना है। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से हमने सेकेंड बैच को भी तैयार कर लेना है। फ़र्स्ट बैच हमारा तैयार हो गया था तो बाउल में मैंने निकाल लिया। अब इसी तरह से सेकेंड वाले बैच को भी हमें रख रख के बरी के तरह छोटे शेप में तैयार करके फ्राई कर लेना है। तो लीजिए फ्रेंड्स, सारे मटर के जो हमारे हरे मटर के बरियाँ थी, सारे मैंने फ्राई कर लिए हैं। ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है और बहुत ही कुरकुरी हैं, क्रिस्पी भी है और बहुत ही जल्दी भी बन गई हैं। ये देखिए मैं आपको आवाज़ सुना रही हूँ। ये देखिए कितना क्रिस्पीनेस है इनमें, मटर में, मटर की बरियाँ जो है। तो फ्रेंड्स, आप भी ज़रूर बनाइए। ये हरे मटर की बरियाँ बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही कुरकुरी रहती हैं। आप शाम के स्नैक में भी खा सकते हैं, बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं या गेस्ट आ जाए आप उन्हें भी बना सकते हैं। और फ्रेंड्स, इसकी ग्रेवी भी बनती है, ग्रेवी वाली मसालेदार भी अगर आप वो कहेंगे तो उसकी भी मैं वीडियो को बना के, उसकी रेसिपी बना करके आपको शेयर कर दूँगी। तो फ्रेंड्स, बस आज की हमारी रेसिपी यही थी, हरे मटर की बरी। आपको कैसी लगी? आप इसे चटनी के साथ भी खा सकते हैं, ऐसे ही बहुत टेस्टी लगती है। आप इसको हरे धनिया वाली चटनी या सॉस के साथ, किसी के साथ खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बस यही थी हमारे आज हरे मटर की बरियाँ की रेसिपी। तो आपको कैसी लगी, आप अपने एक्सपीरियंस हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, आप भी ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी आज की तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा। और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसे ढेर सारे वीडियोस देखने के लिए। तो मिलते हैं आपसे अगले नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।